केरल में जिस तरह से गर्भवती हथनी की हत्या की गई, उसकी आलोचना जितनी भी की जाए कम है। जिन लोगों ने इस घटना को अंजाम दिया, वे इंसान कहने के लायक नहीं हैं। कहा जाता है कि इंसान की इंसानियत का पता लगाना हो तो यह देखा जाए कि वह इंसान जानवर से कितना प्यार करता है। इस दृष्टि से गर्भवती हथनी के हत्यारों को इंसान नहीं कहा जा सकता और शायद ये जानवर भी नहीं है। हाथी को केरल में निजी तौर पर पाला जाता है और इससे कई लोगों की आजीविका भी चलती है। केरल में यह पहली घटना नहीं है। एक माह पूर्व भी ऐसे ही एक जानवर हाथी का शव वहाँ के पठानपुरम के जंगल में मिला था, जिसके जबड़े में घाव थे।
हथनी के मुंह में ही पटाखों से भरा अनानास फट गया था और हथनी के जबड़े क्षतिग्रस्त हो गए थे, जिससे उसे खाने में ज़्यादा तकलीफ हो रही थी। ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे हथनी को मारने के उद्देश्य से घटना को अंजाम दिया गया। अनानास हाथियों को पसंद आने वाला फल है और हाथी इसे बड़े चाव से खाते हैं। यदि इसके अंदर पटाखे भरे जाए तो यह इंसान को खिलाने के लिए या इंसान को मारने के लिए नहीं था, यह जानवर को ही मारने के लिए किया जाने वाला उपाय है। इस उपाय से सुअरों को भी मारा जाता है, इसलिए इसे शरारती तत्वों की शरारत नहीं कह सकते। हालांकि यह जांच का विषय है और इसकी पूरी जांच होनी चाहिए ताकि ऐसी घटना करने वाले लोग सलाखों के पीछे अपना जीवन काटें।
हाथी हमेशा से ही इंसान के बेहद करीब रहा है और कई परिवारों के आजीविका का साधन भी बना है। फिल्मों में भी हाथी को एक अच्छे किरदार के तौर पर देख चुके हैं। सन 1971 में बनी फिल्म हाथी मेरे साथी फिल्म इस वर्ष की सबसे सफल फिल्म थी। राजेश खन्ना अभिनीत इस फिल्म में हाथी और इंसान की दोस्ती को खूबसूरती से दिखाया गया था। हाथी की वजह से इस फिल्म को काफी लोगों ने पसंद किया, ऐसा कहा जाए तो गलत नहीं होगा।
गर्भवती हथनी की मौत के बाद सोशल मीडिया में यह ट्रेंड कर रहा है। अक्षय कुमार ने अपराधियों को कड़ी से कड़ी सजा दिए जाने की मांग की है। कई लोग सोशल मीडिया में Justice for Elephant की मुहिम चला रहे हैं। इस मामले में केंद्र सरकार भी सख्त नजर आ रही है। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा, पर्यावरण मंत्रालय ने केरल में एक हथनी की मौत को गंभीरता से लिया है।
घटना पर एक पूरी रिपोर्ट मांगी गई है। दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। विराट कोहली ने ट्वीट कर कहा, केरल की घटना से काफी निराश और चकित हूँ। मैं विनती करता हूँ कि जानवरों का प्यार से देखभाल करें और ऐसे कायरतापूर्ण कृत्य बंद होने चाहिए। कोहली ने हथनी और उसके पेट में पल रहे बच्चे की तस्वीर कार्टून के जरिए ट्वीट कर पोस्ट की है।
भारतीय महिला बैडमिंटन स्टार साइना नेहवाल ने कहा,
यह बहुत दुखद है। यह जानकर बहुत दुख हुआ।
गर्भवती हथनी की मौत पर भारतीय फुटबॉल टीम के कप्तान सुनील छेत्री ने भी गहरी संवेदना व्यक्त की। सुनील ने कहा, वह गर्भवती हथनी थी। मुझे उम्मीद है जिन्होंने भी ये किया है उन राक्षसों को उसकी कीमत चुकानी होगी। हम बार बार प्रकृति के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। मुझे बताएं कि हम कैसे खुद को एक विकसित प्रजाति कह सकते हैं।
रतन टाटा ने ट्वीट में कहा,
मैं यह जानकर दुखी हूँ, स्तब्ध हूँ कि कुछ लोगों ने पटाखों से भरा अनानास गर्भवती मादा हाथी को खिला दिया, जिससे उसकी मौत हो गई। निर्दोष जानवरों के प्रति इस तरह का आपराधिक रवैया ठीक उसी तरह है जैसे किसी व्यक्ति की इरादतन हत्या। इंसाफ होना चाहिए।
हाथी को बुद्धिमान और बेहद संवेदनशील माना जाता है। इनकी सुनने की क्षमता बहुत ज़्यादा होती है और मनुष्यों से जल्द ही दोस्ती कर लेना इनकी खासियत है। ऐसे में यह जानते हुए कि पटाखे से भरे अनानास को खाने से मौत हो सकती है, इसके बावजूद गर्भवती हथनी को खिलाकर उसकी हत्या कर देने वालों की जगह सलाखों के पीछे होनी चाहिए।
Bureau report, DNX TV, Raipur.